नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपनी ही गुड living channel पे और चलते हैं garden में, करते हैं कुछ ऐसे plants के बारे में डिस्कस जो कि आपको सारी गर्मी भर फूल देंगे और एक बार अगर आपने उनको लगा लिया तो भाई हमेशा के लिए निश्चिंत। तो जैसा कि बहुत से लोग अब नर्सरी जा रहे हैं, plants ले रहे हैं, मौसम ही ऐसा है, तो आज उन्हीं plants के बारे में बातें करेंगे जो कि आप नर्सरी से बड़े आराम से ला सकते हो और एक बार अगर आपने उनको लगा दिया चाहे क्यारी में या गमले में, फिर आपको कोई चिंता की जरूरत नहीं है, बस आपने उसको मल्टीप्लाई करना सीखना है। तो सबसे पहले दोस्तों जो बेस्ट प्लांट आता है गर्मियों का वो आती है बोगनविला की बेल। आ, वो आपकी अपनी इच्छा है, इसको आप बेल का शेप दो या फिर आप इसको एज ए प्लांट गमले में शेप दे दे के ना तब उस पर फ्लावरिंग लेके आओ। तो ये प्लांट दोस्तों ग्रिल वगैरह को कवर करने के लिए या आ, ये समझ लो कोई भी आपका ऐसी ऐसी जगह है जिसको आपने कवर करना है ग्रीनरी से, उसके लिए बेस्ट है। और दूसरा भी अगर आप balcony वगैरह में आप प्लांट लगा रहे हैं तो उनके लिए भी बेस्ट है। आप उसको बेल मत बनाओ, आप उसकी कटिंग कर करके उसको एज ए प्लांट ही ग्रो करो और फिर जब उस पर फ्लावरिंग होगी तो, तो बहुत खूबसूरत लगेगा। और इसमें बहुत सारे कलर हैं, जो भी आपके चॉइस के कलर है, गर्मियों में लाइट डार्क जैसे भी आपको अच्छे लगते हैं तो वो कलर आप बड़े आराम से अपने घर में उगा सकते हो। वो आपकी अपनी इच्छा है, आपने इसको कहाँ उगाना है। तो भी मेरा तो फेवरेट प्लांट है ये और बड़ा कॉमन सा है, इतना कोई आ, मतलब ये भी नहीं है किसी को ना पता हो इसके बारे में, आ, लेकिन बस आपने इसकी हल्की फुल्की सी केयर के साथ साथ बस इसको आराम से उगाना है और फ्लावरिंग एंजॉय करनी है। नेक्स्ट प्लांट है आपका भाई जो कि है yellow bells flowering plant, Tecoma stans बोल देते हैं जिसको। और ये प्लांट दोस्तों बड़ा खूबसूरत है, ये आपको जरूर लगाना चाहिए, चाहे आप गमलों में लगाओ क्यारी में लगाओ, ये भी गर्मियों भर आपके फूल देता रहेगा। बस आ, कुछ दिन रुक रुक के इस पे ये बंच से बनते रहेंगे और जब ये बंच एक पूरा स्पेंट हो जाए फिर आप उसको हटा देना, दूसरा बंच तैयार हो जाएगा। तो सारी गर्मी भर इस गर्मी भर इसमें गुच्छों में फूल आते रहते हैं। तो ये भी एक बड़ा सुंदर प्लांट है गर्मियों का। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको जरूर लेके आओ नर्सरी से, बहुत अच्छा प्लांट है और बड़े आराम से आप इसको कटिंग से उगा सकते हो। नहीं वैसे इस पे फलियां भी बनती हैं और जितने भी प्लांट मैं आपके साथ शेयर करूंगी ऑलमोस्ट वो कटिंग से बड़े आराम से आप उगा सकते हो, उनको मल्टीप्लाई कर सकते हो। और या अगर आपके पास नर्सरी भी नहीं है, आसपास ये आपके पौधे लगे हुए हैं घर के, आप घूमने फिरने जाते हो तब वहां से भी आप इसकी ब्रांच लेके आ सकते हो, उसको आप बड़े आराम से उगा सकते हो। और वो कटिंग ग्रोइंग का सीक्रेट वाला वीडियो देख लेना, कैसे आपने कोई भी कटिंग बड़े आराम से उगानी है, तो उससे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि किस तरीके से आप कटिंग्स को प्रोपेगेट करके नए नए plants बना सकते हो। और बस फिर तो आपकी जीरो बजट gardening है। एक बार आपको कोई पौधा पसंद आया, आपने उसकी ब्रांच ली और अपना घर में आके उगा दी, है ना। कितना अच्छा हो जाएगा अगर आपको कटिंग से प्लांट उगाने आगे तो। और जिसको उगाने आते होंगे भाई उसके तो बड़े मजे होंगे और वो कोई भी प्लांट जो उसको अच्छा लगता होगा वो बड़े आराम से उगा भी लेता होगा।
तो ये प्लांट भी दोस्तों बहुत सुंदर है, गर्मियों भर इसमें फूल आते रहते हैं। कोई जितने भी प्लांट मैं आपको बताऊँगी कोई खास केयर भी नहीं मांगते वो। और जितनी भी अब गर्मी पड़ेगी देखो खाद भी नहीं दे सकते हम गर्म वाली तो आ, इनकी तो सोइल ही आप अच्छे से बना दो, डेली वाटरिंग करो तब भी ये खूब बढ़िया से चलते हैं। तो ये वही प्लांट है जो कि तपती धूप को, गर्मी को बर्दाश्त कर लेंगे और इतनी कोई ज़्यादा आपकी केयर भी नहीं मांगते, लेकिन हाँ आपकी आँखों को, आपके घर को बिल्कुल हरा भरा और खूबसूरत बनाएंगे रंगों से। तो ये प्लांट भी आपको जरूर लगाना चाहिए अगर आप, आपके पास नहीं है तो, और नर्सरी जा रही हैं तो ये आप जरूर लेके आना, आसपास लगा है तो भी कटिंग से उगा लेना। बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। और इसी के साथ साथ दोस्तों और जो मेरा फेवरेट प्लांट है वो भी गर्मियों का बेस्ट प्लांट है और उसमें भी इसी तरीके से फूल आते हैं। तो वो है आपका मैक्सिकन पेटूनिया का प्लांट, जो कि गर्मी भर फूल तो देगा ही देगा। ऐसी देखो, ऐसे बेल से वाले फूल है ना इसके भी, लेकिन कलर अलग है बस। तो ये भी दोस्तों बहुत अच्छा प्लांट है। इसमें एक सिंपल सी वैरायटी आती है, उसको देसी वैरायटी कह लो, सिंपल वैरायटी कह लो। एक आती है इसकी ड्वार्फ वैरायटी, उसको हाइब्रिड भी कह देते हैं। तो अभी यही फूल खिला है। तो अगर आप नर्सरी जा रहे हो, आपके पास ये मैक्सिकन पेटूनिया के फूल नहीं है तो आपको इसको जरूर लाना चाहिए। पेटूनिया से इसको कंपेयर मत करना, ये बिल्कुल अलग है। ये गर्मियों का प्लांट है, बहुत हॉट गर्मी भी बर्दाश्त कर लेगा। और इसको भी दोस्तों आप कटिंग के जरिए भी उगा सकते हो, सीड से भी उगा सकते हो, जैसे मर्जी आप इसको उगा सकते हो। तो ये भी गर्मी का एक बहुत खूबसूरत प्लांट है। और आप यकीन नहीं मानोगे, मैं अभी भी बहुत धूप पड़ रही है एकदम, तब मैं आपके लिए वीडियो बना रही हूँ। जो भी फूल खिले हुए हैं उनके साथ, या जिसमें नहीं भी खिले हुए लेकिन आप उनको ला के लगा सकते हो। और कटिंग से भी सारे के सारे प्लांट बड़े आराम से उग जाते हैं। तो ये भी वही बेस्ट प्लांट था मैक्सिकन पेटूनिया, मेरा फेवरेट था ये। नेक्स्ट प्लांट आता है अभी कनेर के प्लांट। अभी फिलहाल इसी पे फूल खिले हुए हैं और की मैंने प्रूनिंग सी कर दी थी और बस अब बर्ड्स वगैरह बनने लग रही हैं उनपे। तो कनेर की भी दोस्तों चाहे हाइब्रिड वैरायटी हो चाहे देसी वैरायटी हो, कैसी भी करके आप मिक्स कलर की भी लगा सकते हो कि अलग-अलग रंगों की कटिंग भी आप ग्रो कर सकते हो, फिर उनको इकट्ठा करके लगा दो और फिर एक गमले में कितने अच्छे-अच्छे कलर के फूल खिलेंगे। तो इसमें भी आपको बहुत सारी शेड्स मिलेंगी, बहुत सारे कलर मिलेंगे। इंग्लिश में इसको ओलियंडर बोलते हैं। तो ये भी दोस्तों बेस्ट प्लांट है। तो ऐसा तो होगा नहीं कि आपके पास सारे रंगों है ना, नर्सरी जा रहे हो तो इसका और कोई कलर आपको मिलता है तो वो भी आप ला के लगा सकते हो। और सबसे बड़ी बात, हमेशा रहने वाले पौधे हैं, फिर आपको जो कलर पसंद आता है उसको आप मल्टीप्लाई करते रहो कटिंग उगा उगा के। तो ये भी बहुत हार्डी प्लांट है। जितने भी प्लांट अभी मैंने आपको दिखाए ना, सारे के सारे हार्डी हैं। दो चार दिन अगर पानी भी नहीं मिलता ना तब भी ये मरते नहीं है, चलते रहते हैं, क्योंकि हैं ये गर्मियों के प्लांट। लेकिन ऐसा आपने नहीं करना है, ज़्यादा गर्मी पड़े तो देखो कोशिश यही रहनी चाहिए कि डेली पौधों पे शावरिंग हो या उनको पानी दिया जाए। हाँ, अगर पहले से गिल्ली मट्टी है तो, तो नहीं देना, लेकिन बस यही गर्मियों में तो यही देखभाल होती है इनकी कि इनको प्रॉपर तरीके से पानी मिलता रहे। सनलाइट तो वैसे ही दुनिया भर की मिलेगी, पानी नहीं मिलेगा तो देखो फिर है ना तो नेक्स्ट प्लांट है भाई आपका हिबिस्कस का प्लांट। हिबिस्कस पे अभी फूल नहीं आए हैं क्योंकि मैंने इनकी कटाई छटाई कर दी थी। वैसे आम बाहर अगर आप देखोगे तो फूल आ रहे होंगे। तो अपनी पसंद का भी कोई भी कलर ला के आप इसको कटिंग से उगा सकते हो। बहुत सुंदर प्लांट है ये भी, बहुत सुंदर बड़े बड़े साइज के फूल आते हैं इस पे। तो भाई garden की तो शान होते हैं हिबिस्कस के प्लांट, क्योंकि प्लांट ही इतना सुंदर होता है देखने में। देखो इतनी कट वाली पत्तियां हैं इसकी, और जब इस पे फूल खिलते हैं ना इतने बड़े बड़े साइज के तो, तो बहुत खूबसूरत लगते हैं। और कोई खास मेंटेनेंस भी नहीं मांगता ये। इसको भी आप गमले में लगा सकते हो, क्यारी में लगा सकते हो, और balcony वगैरह में अगर आप रखना चाहो धूप में तो भी रख सकते हो आप। और जब फूल खिलेंगे तो, तो आपकी balcony बिल्कुल फूलों से भर जाएगी, इन पौधों से। ये अलग-अलग गमलों में आप लगा के balcony में रखो ये सारे के सारे प्लांट, किसी में कुछ कलर का फूल आएगा, किसी में कुछ आएगा, देखने में भी खूबसूरत लगेंगे। और इस हिबिस्कस में भी दोस्तों आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे, वो आपकी अपनी इच्छा है कौन सा आपके पास है कौन सा आपने लाना है, ये आप देख लेना। और कटिंग का भी मैंने इसको लगाने का बहुत अच्छा तरीका बता रखा है, तो वो भी आप अपना के इसके नए नए plants बना सकते हो। और जो ये आप प्लांट देख रहे हो ये भी वही मैंने कटिंग से उगा रखे हैं। तो इसमें डबल वाले, मल्टी पेटल वाले सॉरी फूल आते हैं, तो वो भी गर्मियों का बेस्ट प्लांट है। अब ये आपके सामने जट्रोफा के प्लांट, जिसको कि सुंदर रूपा बोलते हैं, तो भाई ये भी गर्मियों की शान है। इसकी पत्तियों का रंग इतना खूबसूरत है, हरा हरा एकदम आंखों को ठंडक सी देता है ये कलर। और जब इसमें फूलों का गुच्छा बनता है तब भी बहुत खूबसूरत लगता है ये, और ना भी फूल आए तो भी ये खूबसूरत ही लगता है। वैसे फूल <laughs> आएंगे सारी गर्मी भर, ऐसी बात नहीं है। तो ये भी प्लांट आपका लगाना बनता है। और कटिंग से भी दोस्तों बड़े आराम से उग जाता है प्लांट, आपको ये जरूर लगाना चाहिए। और गमलों में, क्यारी में, क्यारी में तो लगाओगे ना कहीं जमीन में तो, तो बहुत सुंदर शेप ले लेता है ये, बहुत अच्छा लगता है देखने में भी। और गमलों में भी भाई इसको बड़े आराम से आप उगा सकते हो, कटिंग के जरिए भी, जैसे मर्जी भी। तो ये प्लांट भी बहुत सुंदर प्लांट है, अगर आपके पास नहीं है और आपको अगर कटिंग लगानी आती है तो आप कटिंग से भी इसको बड़े आराम से उगा सकते हो। तो ये भी गर्मियों का भी बहुत सुंदर बेहतरीन प्लांट है, नहीं है तो आप इसको जरूर लगाओ। और इस टाइम फूल भी आ रहे होंगे इस पे, तो पता लग जाएगा कौन सा प्लांट है। और नेक्स्ट है भाई अपने देसी रोज प्लांट, जो कि बड़े खुशबूदार प्लांट हैं और ये आपको जरूर लगाना चाहिए। इसके साथ साथ मैं सजेस्ट करूंगी मोगरा के प्लांट है ना, चांदनी के प्लांट, और जूही की बेल होगी, मधुमालती की बेल होगी, ये सारे के सारे garmiyon ke podhe हैं जिनको कि लगा के आप सारी गर्मी भर फूल एंजॉय करोगे। Garden बड़ा सुंदर लगता है इन फूलों से। सुबह सुबह जब आप उठ के देखते हो, रात को पानी देते हो, सुबह आपका garden एकदम फ्रेश दिखाई देता है। तो मेरा यही तरीका है पानी देने का, ताकि रात भर पूरा मॉइस्चर में प्लांट एकदम सुबह की गर्मी को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाए। तो गुलाब के साथ तो खास तौर पे यही किया करो। तो ये भी वही देसी रोज भी बहुत सुंदर प्लांट है।
और एक प्लांट है ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन, और इसमें काफ़ी सारे कलर आते हैं ट्रम्पेट वाइन में। तो इस टाइम आप ट्रम्पेट वाइन की कटिंग भी लगा सकते हो और मैं चली हुई कटिंग ही आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि इस टाइम आप ट्रम्पेट वाइन्स को ग्रो कर सकते हो, चाहे वो किसी भी कलर की हो। तो इसकी कटिंग काट के लाके भी आप बड़े आराम से थोड़ा सा आउटडोर शेडी एरिया में उगा सकते हो, जैसे मैंने लगा रखी है। इसमें भी बहुत सुंदर फूल आएंगे, बहुत अच्छे अच्छे कलर के, ये भी बहुत अच्छी लगती हैं जो ट्रम्पेट वाइन्स होती हैं, बहुत अच्छे फूल आते हैं इसमें। तो इस तरह की भी बेलों की कटिंग आप इस टाइम लगा सकते हो और गर्मी भर एंजॉय कर सकते हो फूलों को। तो उम्मीद है आपको ये सारे प्लांट अच्छे लग रहे होंगे और जिसके पास ये प्लांट है उसको तो पता ही होगा, हाँ बिल्कुल मैं ठीक कह रही हूँ, सारी गर्मी भर इसमें फूल आते हैं, आप सारी गर्मी फूल एंजॉय करते हो। और इसी तरीके से हैं दोस्तों ये बल्ब से उगने वाले फूल हमारे अमरालिस लिली के, जो कि गर्मी में फूल देते हैं। जैसे ही गर्मी का मौसम शुरू होने वाला होता है ये एकदम सरप्राइज सा कर देते हैं, जब इनकी एक स्टेम निकलती है बड वाली और फिर उस पर फूल खिलता है, शायद इसलिए भी इसका नाम सरप्राइज लिली होगा। तो लिली के भी कोई भी प्लांट हो, केन लिली हो, सर, ये सरप्राइज लिली हो, और, और कौन सी है, रेन लिली होगी, आ, मतलब लिली के कोई भी प्लांट हो आप इस टाइम उसके बल्ब उगा सकते हो। और बड़े आराम से दोस्तों ये प्लांट उग भी जाते हैं, गर्मी भी बर्दाश्त कर लेते हैं। तो ये प्लांट तो भाई आपका लगाना बनता है। प्लांट तो बहुत सारे हैं, दुनिया भर के हैं मेरे पास, लेकिन चलो वीडियो फिर ज़्यादा लंबा हो जाएगा, है ना। फिर और किसी वीडियो में फिर और इन, इनसे हटके कुछ और प्लांट बता दूंगी, ताकि थोड़ा सा आपके दिमाग में भी रहे कि हमें कौन-कौन से प्लांट लगाने चाहिए गर्मी में। तो ये भी भाई बड़े खूबसूरत प्लांट हैं और फूल भी इस पे बहुत बड़े साइज़ का आता है। और नेक्स्ट प्लांट अभी आपके sadabhaar ke podhe, इन पे तो हमेशा ही फूल आते रहते हैं, गर्मी हो सर्दी हो। हाँ, ज़्यादा ठंड में थोड़ा साइज छोटा हो जाता है फूल का, लेकिन गर्मी में तो भाई इसके बगैर garden अधूरा है, हमेशा ही फूल खिलते रहते हैं इस पे तो। तो ये प्लांट भी आपके पास ज़रूर होना चाहिए। जगह जगह अगर आप ये प्लांट लगा देते हो तो और किसी, अ, प्लांट में फूल भी ना खिल रहा हो ना, तब भी ये थोड़ी सी कमी पूरी कर देते हैं उसकी, तो ऐसा नहीं लगता कि हमारे garden में फूल नहीं है। तो ये प्लांट आपको ज़रूर लगाने चाहिए और बहुत सुंदर प्लांट है। और sadabhaar तो भाई मैंने ऐसे डब्बों में छोटे छोटों में लगा लगा के ना कहीं कहीं रखे हुए हैं, ताकि कई बार ऐसा होता है ना बड़े फूलों वाले पौधे किसी दिन तो बहुत सारे फूल खिलेंगे, किसी दिन नहीं खिलेंगे, तो इनसे क्या होती है garden में फूलों की कमी सी नहीं लगती, ऐसा लगता है कि जैसे हाँ भाई फूलों से भरा हुआ है garden. तो आप भी ऐसे किया करो, छोटे छोटे डब्बों में भी उग जाते हैं तो, तो पर्सलिन portulaca के साथ साथ इनको भी लगा दिया करो, ताकि।